हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। और फ्रेंड्स, आज हम ये रुमाल का रीयूज़ करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे नीचे नोन और सेंटर में फोम डाल के मैंने रुमाल में सीधी सीधे लाइनें की और फिर मैंने यहाँ पे वन इंच इस पे मार्क किया है और ऐसे वन बाय वन इंच इसका बॉक्स बना लिया है। और फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो मुझे ज़रूर बताना। और यहाँ पे हम वन इंच इस पे मार्क करेंगे। देखिए ऐसी छोटी छोटी चीज़ें आप आसानी से बना सकते हो झटपट से। और अगर आप सिलाई की शौकीन हो तो ऐसी नई नई चीज़ें सीख के ऐसी छोटी छोटी चीज़ें बनाइए और अपना हाथ बैठा बैठा दीजिए, मतलब फिनिशिंग अच्छे से आ जाएगी ऐसी छोटी छोटी चीज़ों से। तो अब देखिए ऊपर से हमने ऐसे क्रॉस में कट किया, यहाँ पे बॉक्स भी कट किया और सेम वही नाप से आपको ये दूसरी साइड भी कट कर लेना है। तो ये हमारी कटिंग हो चुकी है। अब ना आपको क्या करना है, यहाँ पे ये नॉन वन का पार्ट है जिसका मैं आपको नाप बता देती हूँ 14 बाय 4.5 इंचेस है। फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर नॉन वन नहीं है आपको तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप यहाँ पे इसे फोल्ड कीजिए, अस्तर ले लीजिए, कपड़ा ले लीजिए और इसे यहाँ पे अटैच कीजिए और यहाँ पे स्टिच कर लीजिए और इसे जोड़ लीजिए। सेंटर में ज़रूर से स्टिच कीजिएगा अगर पॉकेट ज़्यादा अगर आपको बनानी है। और देखिए यहाँ पे हमने ये छोटा सा नॉन वन का टुकड़ा लिया है और इसे हमने यहाँ पे अटैच कर लिया। फिर हमने जिप ले ली है, जिप को यहाँ पे अटैच कीजिए, फिर दूसरी साइड ऐसे अटैच कीजिए और फिर प्रेस स्टिच कर लीजिएगा। प्रेस स्टिच करने से क्या होता है, जिप में अटकती नहीं है और फिनिशिंग अच्छी आती है। अब ऐसे स्टिच कर लीजिए। अब देखिए इसे हम उल्टा कर लेंगे। उल्टा करने के बाद ना आप यहाँ पे साइड में स्टिच ज़रूर कर लीजिएगा। साइड में स्टिच करने के बाद यहाँ से कॉर्नर से ऐसे पकड़िए और यहाँ पे स्टिच कर लीजिए। अब देखिए ये हमारा पाउच कितना प्यारा क्यूट सा मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो गया है ना। क्यूट लग रहा है ना कितना प्यारा। और आपको तो पता है यहाँ पे आप अपनी कितनी सारी चीज़ें अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रख सकती हैं। तो कैसा लगा बताना ज़रूर। और अब हम जाएंगे अपने सेकंड आइडिया की ओर। तो ऐसे रुमाल अगर आपके पास पड़े हैं तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो सेम वही तरीका हम इसे स्टिच करके क्विल्ट कर लेंगे। उसके बाद ना आपको क्या करना है, देखिए जिप ले लीजिए, इसे यहाँ पे अटैच कर लीजिए। इसमें ज़्यादा आपको मेहनत नहीं बने नहीं करनी पड़ेगी और जब आपकी जो चीज़ बनकर रेडी होगी वो बहुत ही यूज़फुल होगी। देखिए दोनों साइड हमने जिप को अटैच किया ना, फिर ना आपको प्रेस स्टिच करनी है। प्रेस स्टिच करने के बाद आप जिप के अंदर रनर ज़रूर से डाल दीजिए। देखिए इस तरीके से आपको रनर डालना है, बहुत ही इजी है। फिर आप क्या करें, यहाँ पे देखिए यहाँ पे सेंटर में मार्क कर लीजिए।
सेंटर में मार्क करने के बाद यहाँ से आपको ऐसे जिप के यहाँ रखना है और दोनों साइड मार्क कर लीजिए। और यहाँ पे टू फिंगर पे ऐसे मार्क कीजिए, दोनों साइड पे टू फिंगर पे। अब देखिए ये पीछे की ओर भी मार्क कर लीजिए और दोनों मार्क को मिला लीजिए। ऐसे टू फिंगर पे हमने जो मार्क किया है वो मिला लीजिए ऐसे दोनों साइड से यहाँ पे। और फिर ना आप क्या करें पता है, यहाँ पे स्टिच कर लीजिए और ऐसे ही सामने स्टिच कर लें और फिर इसे सीधा कर लीजिए। तो ये देखिए आप देख सकते हो पेंसिल पाउच हमारा बनकर रेडी हो गया है और कहीं से भी हमें कटिंग नहीं करनी पड़ी है। तो ये इजी तरीका है और आपको मैं बता रही थी ना, दोनों आइडिया इतने अच्छे हैं, यूज़फुल है और बनाने में बहुत ही आसान है। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ज़रा सा भी उपयोगी लगा है, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।